तो जल्दी से एक बार प्यारी सी स्माइल दे दो। जो जो बच्चा ब्रश करके आया, एक प्यारी सी स्माइल के साथ हम शुरुआत करेंगे हमारे इस चैप्टर की। राइट, सो राजा बेटा जी जल्दी से मुझे बता दीजिए कि क्या मैं आपको दिख रहा हूं क्या। और इसके अंदर मैंने पेज ऐड कर दिया है NPO, आज के टॉपिक का नाम। ओके, तो आज के टॉपिक का नाम जिसका नाम है बहुत ही प्यारा प्यारा, इसका नाम है NPO। क्या बात है, इतनी प्यारी प्यारी स्माइल है, कहां से लेके आते हो इतनी प्यारी प्यारी smile? Alright, so write down the heading non-profit making organization, NPO. Write down the heading non-profit making organization. Final account करने के बाद में ये टॉपिक ज्यादा लॉजिकल है कि आप इस टॉपिक को करें, क्योंकि इस टॉपिक के साथ में you see, uh, you will be able to you know do it, uh, NPO very easily और आपको बोनस मार्क्स मिल जाएंगे। मतलब दस प्लस दस बीस मार्क्स इधर होने के चांसेस रहते हैं अगर NPO और फाइनल अकाउंट दोनों के क्वेश्चन आए तो। तो NPO में एक्चुअली क्या होता है कि जो अभी तक हम फाइनल अकाउंट में बना रहे थे ना, वो प्रॉफिट मेकिंग एंटिटी थी, <clears throat> profit making entity थी, बराबर है। और उस प्रॉफिट मेकिंग एंटिटी में हम बना रहे थे trading account, manufacturing account, P and L account, right, trading, P and L account और बैलेंस शीट हम बना रहे थे, और ऑफकोर्स मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट भी बना रहे थे। बट जब मैं बता रहा हूं कि आपका NPO है तो उसके फाइनल अकाउंट में राजा बेटा जी आप यहां पर बनाते हो इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट और इधर बनाते हो balance sheet. Income and expenditure account और क्या बनाते हो, बैलेंस शीट। ध्यान रहे जो यहां पर P and L और ट्रेडिंग अकाउंट जिसको नाम से संबोधित किया जाता है वो यहां पर बन जाता है IND। But NPO generally अगर ट्रेडिंग नहीं करता है तो सिर्फ एक ही अकाउंट बनता है, income and expenditure account. So जो यहां पे trading P and L account था वो यहां पर बन गया IND, और जो बैलेंस शीट है वो यहां पर कहा जाता है स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स। क्या कहा जाता है? Statement of affairs. आप बैलेंस शीट भी बोल सकते हो, स्टेटमेंट ऑफ अफेयर्स भी बोल सकते हो, one and the same. So बताने का तात्पर्य यह है बेटा जी कि पूरा का पूरा सिस्टम सेम टू सेम है जो आपने बैलेंस शीट में बनाया था उधर, किधर प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन में, वही चीज आपको NPO में भी करना है। तो पहले इस शब्द को समझते हैं, NPO मतलब क्या। NPO मतलब ये मकसद नहीं होता कि इनको प्रॉफिट कमाना नहीं है, नो, प्रॉफिट अगर होता है तो वो कमाएंगे, बट इनका मकसद ये है कि they want to do the social service. तो अगर आप कोई अनाथालय देख रहे हो, या अगर आप कोई मंदिर देख रहे हो, या अगर आप कोई यू नो कॉलेज देख रहे हो, गवर्नमेंट एडेड कॉलेज, तो उनका मोटिव प्रॉफिट ओरिएंटेड नहीं है, प्रॉफिट अर्निंग नहीं है। उनका मोटिव यह है कि they can provide services to the people. अगर आप कोई लाइब्रेरी देख रहे हो, राइट, लाइब्रेरी जिसमें बुक्स मिलती है, तो उनका मोटिव ये नहीं कि उससे प्रॉफिट कमाए, उनका मोटिव है वहां पर कि they can provide the services to the people. So बेटा जी, अब बात यह है कि जब हम फाइनल अकाउंट किया करते थे तो इसके लिए हमें एक ट्रायल बैलेंस दिया जाता था, राइट, ट्रायल बैलेंस, और ट्रायल बैलेंस के साथ साथ आपको दी जाती थी एडजस्टमेंट। ट्रायल बैलेंस के साथ साथ आपको दी जाती थी एडजस्टमेंट। तो मैं आपको क्या बोल रहा हूं, ट्रायल बैलेंस प्लस एडजस्टमेंट आपको दी जाती है किसके अंदर, फाइनल अकाउंट के अंदर, ट्रायल बैलेंस प्लस एडजस्टमेंट। अब ये ट्रायल बैलेंस प्लस एडजस्टमेंट जब मैं आपको बोल रहा हूं तो प्लीज समझने की कोशिश करो कि यहां पर आपको ट्रायल बैलेंस नहीं दिया जाता है, आपको दिया जाता है receipt and payment account. Receipt and payment account क्यों? क्योंकि पहले एक तो समझ लो कि ये जो NPO है, ये NPO बिजनेस नहीं कर रहे, इनके पास इतने ज्यादा अकाउंटेंट वगैरह नहीं होते, बस इनके पास ये होता है कि कितनी रिसीट्स आई और कितना पेमेंट कर रहे हैं। Receipt and payment account is nothing but cash book. Receipt and payment account is nothing but cash book. तो इस कैश बुक के बेसिस पर आपको आइटम्स को आइडेंटिफाई करना पड़ेगा और बोलना पड़ेगा कि भाई जी ये आइटम कहां जाएगा, राइट। और यहां पर कई बार आपको दी जाती है आर एंड पी के साथ साथ ओपनिंग बैलेंस शीट भी, ओपनिंग बैलेंस शीट भी। अब ओपनिंग बैलेंस शीट से क्या होता है, जरा फॉर एग्जांपल कि जो आपके ओपनिंग बैलेंसेस, देखो क्या होगा करंट ईयर में, जो आपके ओपनिंग बैलेंसेस रहेंगे वो ओपनिंग बैलेंसेस क्लोजिंग बैलेंसेस में भी जाएंगे। जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास ओपनिंग प्लांट एंड मशीनरी है तो क्लोजिंग प्लांट एंड मशीनरी भी बनेगी। आपके पास मान लो कोई ओपनिंग स्टॉक है, सो वो बेटा जी ओपनिंग, सॉरी स्टॉक है बैलेंस शीट में, ओपनिंग बैलेंस शीट में, तो वो स्टॉक बनेगा आपके ट्रेडिंग में। तो बोलने का तात्पर्य क्या कि जो ओपनिंग बैलेंस शीट भी कई बार दी जाती है और उसके साथ साथ दिया जाता है R and P. Majority case में तो आर एंड पी प्लस आपका इससे काम चल जाता है एडजस्टमेंट, बट आपको इतना समझना चाहिए कि कई बार R and P plus opening balance sheet भी दी जाती है। साथ साथ और एक चीज आपको समझा दूं कि यहां पर आपको एडजस्टमेंट भी दी जाती है। एडजस्टमेंट बिल्कुल वैसी की वैसी जैसे हमने किसके अंदर पढ़ा था, we studied it in final account, right. So जल्दी से मुझे बताओ क्या आपको यहां तक चीज समझ में आई क्या NPO मतलब नॉन प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन और उसके फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है कोई हाथी घोड़े से चेंज नहीं हो जाएंगे। उनके फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो होते हैं वो होता है IND account, income and expenditure account, and it is at par with P and L account. और आपका होता है statement of affairs. Statement of affairs is nothing but my dear friend, it is a balance sheet. I repeat, statement of affairs is nothing but it is a balance sheet. Okay, alright. So अब मैं आपसे कुछ बताता हूं स्पेशल आइटम्स, स्पेशल आइटम्स।
items in NPO, special items in NPO. तो यदि मैं आपसे बात करूं कि स्पेशल आइटम्स इन एनपीओ मतलब एनपीओ में स्पेशल आइटम होता है पहला वाला सब्सक्रिप्शन, ये उनकी इनकम होती है, सब्सक्रिप्शन ये उनकी इनकम होती है, right. This is what their income. Income मतलब क्या है कि फॉर एग्जांपल आप रोटरी क्लब के मेंबर बने, आप लायंस क्लब के मेंबर बने, आप किसी गवर्नमेंट, अ, के जो ये रहते हैं ना डेक्कन जिमखाना या जिमखाना नहीं रहते क्या जहां पर क्रिकेट खेल रहे हो, प्ले, प्लेग्राउंड वगैरह रहते, तो उनके आप मेंबर बने, तो उधर जो आप पैसा देते हो उसको कहते हो सब्सक्रिप्शन, राइट। तो ये जो सब्सक्रिप्शन है ये एनपीओ की होती है इनकम। ये पहली चीज तो समझ में आई, ठीक है सर। दूसरी चीज अब हम इसके एंट्रीज बता दें, तो इसके एंट्रीज आपको दिमाग में होनी चाहिए। तो पहली एंट्रीज होगी cash oblique bank to subscription, right. तो पहले आपको सब्सक्रिप्शन मिलता है तो cash oblique bank to subscription होगा, right. Let's take an example, मैं बोल देता हूं बीस हजार बीस हजार। आशा करता हूं कि आपको यह चीज समझ में आ रही है। एंट्री एकदम सिंपल है, cash oblique bank to subscription. और एक बात बताता हूं, सब्सक्रिप्शन से जुड़ी हुई दो चीजें होती है, सब्सक्रिप्शन से जुड़ी हुई दो चीजें होती है, एक इनकम रिसीव्ड इन एडवांस और एक income receivable. So can I not say subscription receivable और income received in advance. So बेटा जी मैं अभी आपको दो चीजें और बता देता हूं कि कई बार अगर सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल रहा तो आपकी एंट्री बनेगी subscription receivable to subscription account. आशा करता हूं कि ये एंट्री हमने फाइनल अकाउंट में ऑलरेडी देख ली है। Subscription receivable is nothing but income receivable to income account. ये एंट्री मैंने आपको ऑलरेडी बताई है और सेम एंट्री अभी इधर रिपीट हो रही है। थर्ड लेवल पर और एक एंट्री होती है रिसीव्ड इन एडवांस। सो हम ऐसे बोलेंगे सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस, ए कुछ भी लिख रहा है क्या, subscription account debit, subscription account debit to subscription received in advance, right बेटा जी। अगर मैं इधर लिख दूं जो भी कोई अमाउंट है, लेट्स टेक एन एग्जांपल 5000 5000, तो इसके अंदर मैंने क्या कर दिया बेटा जी, इधर लिख दिया मैंने 4000 4000, एक एग्जांपल दे रहा हूं। सो मैं आपको कोई ज्यादा विशेष चीज नहीं बता रहा हूं। फाइनल अकाउंट के बाद में यह एंट्री तो आपको एकदम इजीली आ जानी चाहिए, क्योंकि इसमें मैंने इनकम रिसीवेबल की एंट्री की और इनकम रिसीव्ड इन एडवांस की एंट्री की। अब मैं आपको पूछता हूं सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल को कौन सा बैलेंस होता है, सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल को कौन सा बैलेंस होता है, और सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस को कौन सा बैलेंस होता है, सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस को कौन सा बैलेंस होता है। What are the balances to these two things? I was expecting an answer on this, and at the same time I am expecting one more answer from you. राजा बेटा जी, क्या आपको ये चीज भी पता है कि जो हम क्लोजिंग एंट्री करते हैं वो पहली तारीख को अगले दिन उसको रिवर्स कर देते हैं? आई रिपीट, जो एंट्री अब हम करते हैं इस एंट्री को हम क्या कर देते हैं, रिवर्स कर देते हैं। तो ये डेबिट बैलेंस होता है और ये क्रेडिट बैलेंस होता है, बिल्कुल सही। आपको ये बात याद है क्या?
मुझे जल्दी से बताइए, क्या आपको ये बात पता है क्या कि बेटा जी जब कभी भी हम ये एंट्री मैंने आपको फाइनल अकाउंट में भी बताई थी, और जो बच्चा स्पेशली जो आ, अभी मेरे लेक्चर देख रहा है पेन ड्राइव में, अगर तुमने आ, क्या बोलते हैं उसको फाइनल अकाउंट नहीं देखा और डायरेक्टली आप इधर आ जाओगे NPO में तो आपको समझ में आना मुश्किल है थोड़ा सा। तो मैं आपको बता रहा हूं कि आपको यह बात पता है कि, कि एंट्री रिवर्स होती है। जो हमारी क्लोजिंग एंट्री होगी थर्टी फर्स्ट मार्च की, वो एक अप्रैल को रिसीव्ड इन एडवांस होगा या रिसीवेबल होगा, उसकी एंट्री क्या हो जाती है, रिवर्स हो जाती है। क्या ये बात पता है? चलो बहुत बढ़िया, तो आपको ये पता चल गई ये बात। So can I not say next year, इस साल तो ये क्लोजिंग बैलेंस है, ये क्लोजिंग है और ये भी क्लोजिंग है, अगले साल वो रिवर्स हो जाती है। तो मैं आशा करता हूं आपको कि सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल की एंट्री हो जाती है, subscription account debit to subscription receivable account, right. Can I not write down four thousand, four thousand? ये नेक्स्ट ईयर पहली तारीख को एंट्री रिवर्स हो गया, तो मतलब जो एंट्री हुआ था सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल टू सब्सक्रिप्शन, वो एंट्री क्या हो गई next year subscription to subscription receivable. और राजा बेटा जी अगले साल जो subscription to subscription received in advance है उसकी एंट्री हो जाएगी subscription received in advance to subscription account. आशा करता हूं कि आपको यह बात भी समझ में आई। सो बेटा जी जो भी फिगर होगा फाइव थाउजेंड, ये हमने क्या कर दिया रिवर्स। सो मैं आपसे क्या पूछ रहा हूं कि जो सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल है और जो सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस है, ये दोनों ही एंट्री अगले साल क्या हो जाती है, रिवर्स हो जाती है। अब यदि मैं आपको आगे और थोड़ा सा ले जाऊं, सो बेटा जी अब मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा कि सब्सक्रिप्शन अकाउंट बनता कैसे है। तो I have created something called as subscription account, और इस सब्सक्रिप्शन अकाउंट के अंदर मैं डेबिट साइड में लिखूंगा to subscription receivable, to subscription receivable, right. ये आएगा ओपनिंग, ये कौन सा आएगा ओपनिंग बैलेंस। जरा ओपनिंग बैलेंस कैसे देखो, मैंने आपको बताया अगले साल जब एंट्री करते हो तो क्या करते हो, subscription account debit to subscription receivable करते हो अगले साल। सो कुल मिलाकर अगर मैं उस साल की एंट्री कर रहा हूं तो सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल ओपनिंग बैलेंस इधर आएगा कि नहीं आएगा। और by subscription received in advance, received in advance, ये भी क्या रहेगा बेटा जी, ओपनिंग बैलेंस। तो बेटा जी अगर इसको याद रखने का है तो एकदम सिंपल तरीका है, इसको याद रखना है तो एकदम सिंपल तरीका है। सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल को डेबिट बैलेंस होता है, ओपनिंग बैलेंस डेबिट में आता है, याद आ रहा है लेजर में ओपनिंग बैलेंस डेबिट में आता है, क्लोजिंग उल्टे साइड में आता है। जैसे कैश का ओपनिंग बैलेंस कहां पे आता है, डेबिट में, क्लोजिंग बैलेंस कहां आता है, क्रेडिट साइड में। प्लांट एंड मशीनरी को डेबिट बैलेंस होता है, ओपनिंग बैलेंस कहां आएगा, डेबिट में, क्लोजिंग बैलेंस कहां आएगा, क्रेडिट में, राइट। और सिमिलरली राजा बेटा जी इधर आ जाएगा बाय सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल, ये इसका क्लोजिंग बैलेंस अगर कुछ होगा तो वो by subscription receivable. Can I say it is a closing balance?
और to subscription received in advance, इसको भी क्या बोलेंगे, ये भी क्या है, क्लोजिंग बैलेंस। एग्रीड? सो राजा बेटा जी आपको मैंने दो एंट्री समझाई, सब्सक्रिप्शन, ये मतलब इतना इंपॉर्टेंट है कि आपको क्या बताऊं मैं। Subscription receivable opening balance debit side, subscription receivable closing balance credit side, subscription received in advance opening balance credit side, subscription received in advance closing balance debit side. This we are doing it in the subscription account. And remember, ये याद रखने का या ध्यान में रखने का बहुत साधारण सा तरीका है। सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल एक असेट है, उसको डेबिट बैलेंस है, ओपनिंग बैलेंस डेबिट में, क्लोजिंग बैलेंस क्रेडिट में। सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस एक लाइबिलिटी है, ओपनिंग बैलेंस क्रेडिट में, क्लोजिंग बैलेंस डेबिट में, क्रेडिट में और क्लोजिंग बैलेंस डेबिट में। अब by cash oblique bank account, जो कुछ भी सब्सक्रिप्शन आपको मिला है वो कहां पर लिखेंगे आप, क्रेडिट साइड में लिखेंगे। तो ये इधर आया और इसके बाद में ये फिगर ट्रांसफर हो जाएगा to I and E account, to I and E account, और इसी के साथ ये टैली हो गया फिगर। एग्रीड? इसमें और भी कुछ एडजस्टमेंट आ सकती है, बट पहले मुझे बताइए क्या आपको यहां तक चीज समझ में आई क्या, और क्या आपने यहां तक ये चीजें सारी लिख ली है क्या? एग्रीड? यो नहीं लिखी है तो फिर बेटा जी ये जल्दी से देखकर लिख लीजिए। मैंने आपको बताया सब्सक्रिप्शन का अकाउंट जब हम बनाते हैं so opening balance subscription receivable debit side, closing balance subscription receivable credit side, subscription received in advance credit side, opening balance subscription received in advance closing balance debit side. Cash oblique bank to subscription जब होता है तो जो रिसीव्ड हुआ है करंट ईयर में वो क्रेडिट साइड में, और जो बचा हुआ आईएनडी अकाउंट में जाएगा तो वो डेबिट साइड में, आईएनडी अकाउंट इधर। अब जो जो बच्चे इसको एड लेस करके सीखे थे बचपन में, तो बेटा जी उसको भूल जाओ, रियल लाइफ में एड लेस नहीं होती, रियल लाइफ में अकाउंट बनता है और इस तरीके से बनेगा। और बेटा जी इसमें किसी भी प्रकार का क्वेश्चन आएगा ना तो आपका कंफ्यूजन नहीं होगा, आप बिंदास होकर इसको सॉल्व कर लेंगे यदि आप ये वाला लॉजिक ध्यान में रखेंगे तो। तो बच्चे ने मुझे बोला है कि उन्होंने लिख लिया है, तो बहुत बढ़िया बात है। अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूं बेटा जी, हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सा बैलेंस ओपनिंग है और कौन सा बैलेंस क्लोजिंग है? जिस साल की आपको कैश बुक या आर एंड पी या आई एंड डी अकाउंट दिया जाए, जिस साल का आपको दिया जाए वो आपका ओपनिंग, मतलब वो आपका करंट ईयर है, और उसके पहले वाला साल ये ओपनिंग बैलेंस रहेगा। तो मैं वापस बताता हूं, तो फॉर एग्जांपल 1920 का मुझे रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट दिया है, सो 1920 ये करंट ईयर है, सो बेटा जी उसके पहले वाला 1819 will become the previous year. तो 1920 का दिया तो ये करंट ईयर है, आर एंड पी जिसका दिया है या आई एंड डी जिसका दिया वो करंट ईयर है, और उसके पहला वाला साल बन जाएगा ओपनिंग, और जो करंट ईयर के एंड में बन जाएगा वो क्या है, क्लोजिंग। राजा बेटा जी अब इसके इसमें मैं आपको और कुछ चीजें समझाने की कोशिश करूंगा। देखो बेटा, आपको जब कोई प्रॉब्लम दी जाए तो एक प्रॉब्लम लिखते पहले लिखो प्रॉब्लम, देखते हैं कि आपको समझ, प्रॉब्लम ये मैं खुद बना कर दे रहा हूं। In a theatre there are 500 members, मेरे साथ लिखते रहिए, there are 500 members paying thousand rupees, thousand as thousand as subscription fees. कोई एक थिएटर है जो NPO है थिएटर, और वो इसके अंदर 500 मेंबर है और प्रत्येक मेंबर कितने रुपए दे रहा है, 1000। तो ऐसे कई सारे ट्रेड यूनियंस होते हैं, राइट, कोई कोऑपरेटिव सोसाइटी होती है, तो उन NPO के अंदर जितने मेंबर्स होते हैं उन सभी का क्या होता है बेटा जी, they will be having what, अरे यार किधर अटक जाता है, साड़ी जैसे अटकती है वैसे अटकते हैं ना लाइक। तो उसके अंदर क्या है कि 500 रुपए प्रत्येक मेंबर आपको सब्सक्रिप्शन दे रहा है। ये फर्स्ट पॉइंट हुआ। Second, during the year, during the year 1920 subscription received for the year 1819, 1920 and 2021. तो 1890 का मिला 1000 या 10,000, 1920 का लिख देता हूं ठीक है। फिर आगे मैं लिखता हूं third part, calculate the amount, अच्छा इसके आगे और एक चीज लिखो, subscription received in advance during 1819 is rupees 500, ठीक है। तो फिर मैंने फोर्थ पॉइंट लिखा, calculate the subscription which will go, will go in P&L account और in IND account, ठीक है। तो अभी कोई भी बच्चा लिखेगा नहीं, सभी लोगों का ध्यान इधर, एक बार क्वेश्चन हो जाए आपका तो सभी बच्चों का ध्यान इधर, और फिर उसके बाद में इस क्वेश्चन को मैं आपको सॉल्व कर कर आपको बताऊंगा कि किस तरीके से एग्जाम में सोचना है। मतलब इस क्वेश्चन को मैं बहुत सावधानी से धीरे धीरे पढ़ूंगा और आपको बताऊंगा कि पहले करंट ईयर को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं। तो बेटा जी आपको ऐसा बताया गया during the year 1920 subscription received for the year, मतलब आपको यहां पर ये एक चीज क्लियरली बता दी कि 19-20 के लिए आपको सब्सक्रिप्शन मिला है, मतलब आर एंड पी अकाउंट इसी साल का बना है। तो बेटा जी ये बन गया आपका करंट ईयर।
तो प्रीवियस ईयर क्या होगा 18-19 और नेक्स्ट ईयर क्या होगा 2021। सो बेटा जी 18-19 का जो कोई भी बैलेंस रहेंगे वो जो आगे आएंगे उसको हम ओपनिंग बैलेंस बोलेंगे। अब बेटा जी अगर आप ध्यान से देखें तो आपको सब्सक्रिप्शन कितना मिला है, आपने इंडिविजुअल फिगर्स को नहीं देखना है, सब्सक्रिप्शन कितना मिला है तो कैन आई नॉट से 10,000 प्लस 38,000 प्लस 4,000। सो आपको सब्सक्रिप्शन मिला है 52,000 रुपीज सब्सक्रिप्शन मिला है करंट ईयर में। प्लीज समझने की कोशिश करिए बेटा जी, प्लीज समझने की कोशिश करिए कि आपको सब्सक्रिप्शन जो मिला है 52,000, तो अकाउंटेंट ने उसकी एंट्री कर दी cash oblique bank to subscription 52,000। तो मैं इधर एंट्री बोल रहा हूं cash oblique bank to subscription, ये 52,000 की एंट्री हो गई। आशा करता हूं कि आपको ये चीज समझ में आए। Cash oblique bank to subscription 52,000। फिर मैं आपसे पूछता हूं कि बेटा जी आप मुझे बताइए कि आपके पास कितने मेंबर है, 500, और प्रत्येक मेंबर कितने दे रहा है, 1000। तो इससे आपको एक चीज और समझ में आ गई होगी कि बेटा जी जो हमारी इनकम है वो जानी चाहिए 500 इंटू 1000। एक्रूअल बेसिस से इनकम कितनी होगी, तो 500 इंटू 1000 ही तो मेरी इनकम होगी, रिसीव्ड कितना उससे कोई लेना देना नहीं है। बट अगर 500 मेंबर है और 1000 रुपए आपको दे रहे हो सब्सक्रिप्शन, तो बेटा 500 इंटू 1000 आपकी सब्सक्रिप्शन होगी 50,000। सो इसकी एंट्री होगी subscription account debit to IND account 50,000। ये बेटा जी मतलब मैं पी एंड एल अकाउंट में डाल रहा हूं as per the accrual concept, agreed. अब जब मैं सब्सक्रिप्शन अकाउंट बनाता हूं, so I will create a subscription account like this. मेरे को जो जो डेटा दिया हुआ है मैं लिखूंगा सब्सक्रिप्शन अकाउंट। सो पहला मैं करूंगा इधर और लिखूंगा by cash oblique bank account. So बेटा जी कैश ऑब्लिक बैंक अकाउंट मुझे बिल्कुल सही से उन्होंने बताया कि बेटा जी ये 52,000 मिला। ब्रेकअप को देखने का ही नहीं, इस ब्रेकअप को अभी नहीं देखना, बाद में देखना। सो पहले by cash oblique bank 52,000, तुम्हें पता ही नहीं कि कौन से ईयर का है। एग्जामिनर भले ही कितना ही तुमको बहलाए फुसलाए और वो बोले कि देख भाई इस साल का इतना मिला है, उस साल का इतना मिला है, तुमने डरना नहीं है, तुमने डायरेक्टली 52,000 ले लेना है। जब ये ले लिया सो बेटा जी इधर आएगा टू सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल, ये ओपनिंग बैलेंस आएगा, और by subscription received in advance, by subscription received in advance ये ओपनिंग बैलेंस आएगा, और इधर आएगा टू सब्सक्रिप्शन 5 लाख आएगा क्या? अच्छा ठीक है, ये 50 मेंबर्स कर दो। अरे ठीक है ना, 50 मेंबर्स कर, 5 लाख नहीं, 50 मेंबर्स कर दो, 50,000 ही लेने का अपने को, मैंने उसके हिसाब से ही किया था। To subscription received in advance, ये आएगा क्लोजिंग बैलेंस, और by subscription received in advance, received in advance ये आएगा क्लोजिंग बैलेंस, ये सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल आएगा, सॉरी रिसीवेबल, ये आएगा क्लोजिंग बैलेंस। ठीक है, अब जरा ध्यान से सुनो, और इधर आ जाएगा टू आईएनडी अकाउंट। बेटा आप मुझे आईएनडी अकाउंट पता है 50 मेंबर्स इंटू रुपीज 1000, तो मैं लिख दूंगा ये 50,000।
तो बेटा जी पहली वाली चीज तो हो गई, ये 50 मेंबर्स थे, मैंने ये एंट्री कर दी 50,000 की, ठीक है। और subscription received in advance, sorry cash oblique bank 52,000। आशा करता हूं कि यहां तक तो आपको चीजें समझ में आई होगी। अब बेटा जरा ध्यान से देखो मैं कैसे डिस्कस करता हूं इस प्रॉब्लम को, जरा ध्यान से देखो। अगर आप देखेंगे तो चालू वर्ष में 1920 में मुझे 18-19 का कुछ अमाउंट मिल रहा है, 1920 में 1920 का मिलता है, ये तो समझ में आ रहा है, बट 2021 में 2021 का भी मुझे मिल रहा है। तो बेटा जी क्या ये समझ में आ रहा है क्या 18-19 का मुझे 10,000 रुपए मिला है, इसका मतलब कहीं ना कहीं ये पिछले साल क्लोजिंग रिसीवेबल था, क्योंकि अगर पिछले साल का इस साल मिल रहा है तो रिसीवेबल था ना पिछले साल। We are in the year 1920, 1920 में 18-19 का क्यों मिल रहा है? पिछले साल रिसीवेबल रहा होगा ना, तो पिछले साल रिसीवेबल था तो मैं कितना लिख दूंगा इधर, पिछले साल रिसीवेबल था ओपनिंग 10,000। आशा करता हूं कि ये फिगर समझ में आया। फिर करंट ईयर में मैंने 2021 का मुझे 4,000 रुपए मिला है, 4,000 मिला, तो साला बेंडी करंट ईयर में 4,000 कैसे मिला? तो कॉमन सेंस की बात है बेटा जी, करंट ईयर में कैन आई नॉट से मेरा क्लोजिंग 4,000 रहेगा, एग्रीड? और मेरा ओपनिंग रिसीव्ड इन एडवांस कितना है, ये इधर दिया है, subscription received in advance during 18-19, 18-19 में subscription was received in advance and that was 500। So can I not say ये 500 मेरा ओपनिंग बैलेंस। सो राजा बेटा जी अब अगर आप लेंगे तो आपको अपने आप ही पता चल जाएगा 500 प्लस 52,000 माइनस 10,000 माइनस 50,000 माइनस 4,000, तो आपका सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल रहेगा 11,500। मैं इसको ओरली भी प्रूव करके दिखा सकता हूं, ओरली भी प्रूव करके दिखाता हूं। देखो कॉमन सेंस लगाओगे तो पिच आपका इनकम है 50,000, राइट, उसमें से करंट ईयर का आपको मिला है 38,000, ये मैंने माइनस किया, और आपको 500 रुपए पिछले साल एडवांस में मिला करंट ईयर का, तो मिल गया ना ऑलरेडी। सो 500 पिछले साल ही मिल गया था, सो अभी तक इतना मिलना बाकी है, चेक कर लो। 50,000 में से माइनस 38,000 किया, माइनस 500 किया, तो मेरा आंसर 11,500। और मैं भी तो वही बोल रहा हूं राजा बेटा जी, एकदम सिंपल है। अगर आप इस फॉर्मेट को ध्यान से देख लो ना तो एकदम इजी, इजी लगेगा। तो subscription receivable opening balance debit side, subscription receivable closing balance credit side, subscription received in advance opening balance credit side, subscription received in advance closing balance debit side, और फिर उसके बाद में टू आईएनडी अकाउंट, जो फिगर आपको दिया होगा कि कितना पी एंड एल अकाउंट में जाएगा, और क्रेडिट साइड में आ जाएगा by cash oblique bank account जो आपको ऑलरेडी रिसीव्ड है। अब सुनो, जो सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल ओपनिंग बैलेंस है ये जाएगा opening balance sheet asset side. अब ये असेट साइड में क्यों जाएगा बताने की जरूरत नहीं, इनकम रिसीवेबल असेट साइड में जाता है। सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस कहां जाएगा, opening balance sheet liability side में जाएगा। और subscription received in advance closing ये जाएगा closing balance sheet liability side में, और ये वाला फिगर कहां जाएगा, closing balance sheet asset side में।
ये जाएगा आई एंड डी के क्रेडिट साइड में, बरोबर है, और ये जाएगा आर एंड पी के डेबिट साइड में। Are and P is nothing but cash book, agreed. राजा बेटा जी सिंपल है, opening balances opening balance sheet में जाएंगे, closing balance closing balance sheet में जाएंगे, आईएनडी का फिगर आईएनडी में जाएगा और आर एंड पी का फिगर आर एंड पी में जाएगा। यस और नो? सो राजा बेटा जी अगर ये चीज हो जाए, समझ में आ जाए तो मुझे हाँ कहिएगा, और अभी जो क्वेश्चन लिखा था उसका आंसर अभी लिखना शुरू करिए आप। एग्रीड? सो ये रहा आपके सामने आंसर, और यदि आपका हो जाए तो मुझे जल्दी से इत्तला करिएगा कि आपको समझ में आया कि नहीं आया। ये सब्सक्रिप्शन अकाउंट है, डन। किसी को कोई क्वेरी है तो पूछ लो पहले मुझे, अगर आपका डन हो गया तो बढ़िया है। किसी को कोई क्वेरी है तो मुझे पूछ लो। अभी आप एक काम करिए, आप आपके मॉड्यूल में आ जाइए, right, you please come down to your module. मैं मॉड्यूल के कुछ क्वेश्चंस आपके कराने के लिए लेता हूँ। क्या है, फिर उससे कॉन्फिडेंस धीरे धीरे बढ़ जाएगा आपका और चीज़ें आसान हो जाएगी। तो हम पहले मॉड्यूल के कुछ क्वेश्चंस लेते हैं। Yes, so you have to do this question. These questions are not there in your, uh, study text, but we are going to still solve it. Okay, so let's start with the zero. Illustration number 6 आपके मॉड्यूल का, राइट। ये क्वेश्चन आपके पास नहीं भी हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, इसको देखकर अपन सॉल्व करना शुरू करते हैं। During the year ended 31st March 2020, the subscription received by the Jaipur Literary Society were rupees four lakh fifty thousand. ठीक है, सो बेटा जी received by Jaipur literary society की एंट्री क्या होगी? First one cash oblique bank to subscription account, can I not से four lakh fifty thousand, four lakh fifty thousand, बरोबर है। पहला वाला मुझे लगता है कि ये हो गया। फिर next, this subscription include 20,000 received for the year ended 31st March 19, मतलब ये कौन से साल के लिए? हमारे को जो during the year ended 31st March 2020 subscription received, तो मतलब जो रिसीव्ड की एंट्री दी है वो 31st मार्च 20 के लिए दी है क्या? और इसके अंदर आपको मिला 4,50,000 और ये बोल रहे हैं कि 20,000 is received for the year ended 31st March 19। तो मैं आप सभी लोगों से पूछता हूं कि ये कौन से ईयर से ताल्लुकात रखता है, मुझे सोच के बताइए। 20,000, whether it is of current year, whether it is of the last year और whether it is of the next year, मुझे, मुझे सोच के बताना, ठीक है। मैं वेट कर रहा हूं। On 31st March 2020, subscription due but not received, but not received is 15,000. तो इसके बारे में मुझे बताना कि ये क्या है। सो, अगर मैं आपको समझाने की कोशिश करूं तो ये वाला जो सब्सक्रिप्शन है, this subscription include 20,000 received for the year ended 31st March 19, ये वाला जो सब्सक्रिप्शन है इसके बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो this is called as subscription receivable opening, right. और जो on 31st March 2020 subscription due but not received, ये बनेगा सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल क्लोजिंग। तो तुम्हारा आंसर बेहद काबिले तारीफ है। तुमने बोला लास्ट ईयर का डेटा है क्योंकि आप देख रहे हो this subscription include 20,000 received for the year ended 31 March 19, पिछले साल का करंट ईयर में मिल रहा है। क्यों मिल रहा है भाई? तो पिछले साल तो रिसीवेबल रहा होगा ना, तो हमारा सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल ओपनिंग 20,000 तो कम से कम रहेगा क्योंकि पिछले साल के 20,000 रुपए हमें इस साल मिले। और can I not से 31 March 2020 subscription due but not received were rupees 15,000. So can I not say this is subscription receivable closing? Advance subscription received for the year ended 31st March 2020 but pertaining to the year 2021 is 26,000. This is closing received in advance. Current year में जो मिला है अगले साल के लिए वो सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस है। The subscription received for the year 31st March 2020 include the advance received for the year ended ending 31st March 19 amounted to rupees 18,000. बेटा जी ये क्या बोल रहे हैं? The subscription received for the year 31st March 20 include advance received for the year ending 31st March 19 amounting to rupees 18,000. What amount should be credited to income and expenditure account for the year 31st March 2020 as Income from subscription, so the subscription account in the books of society. So very easy. तो पहले सब्सक्रिप्शन अकाउंट को विजुअलाइज करिए बेटा जी। पहला क्या आता है? Subscription receivable opening balance, subscription receivable closing balance, subscription received in advance opening balance and subscription received in advance closing balance. और उसके बाद में बेटा जी हमारा जितना सब्सक्रिप्शन मिला है उसकी एंट्री। तो अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं इसके अंदर, जरा ये वाली लाइन को जरा ध्यान से देखना और मुझे बताना इधर क्या बोला है। ये वाली लाइन सबसे कातिलाना अंदाज है। The subscription received for the thirty first March twenty include advance received for the year ending thirty first March nineteen amounted to rupees eighteen thousand. बेटा अपने को कोई जल्दबाजी नहीं है, टेक योर ओन टाइम और मुझे एकदम शांति से बताओ इस लाइन का मीनिंग क्या है। और तुम ऐसा बोल नहीं सकते कि सर मेरे को नहीं समझ में आ रहा, फिर तो कभी नहीं समझ में आएगा। तुमको करना क्या है कि इस लाइन को इंग्लिश में अनुवाद करके बताना क्या है, मीनिंग समझ में आ जाओगे तो फिर ट्रीटमेंट क्या बड़ी बात है यार, ट्रीटमेंट आराम से। जो मैंने कर्विकल भाषा में किया है ना, कर्विकल ऐसा किया है उसको, तो मुझे उसका मीनिंग बताओ। सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड फॉर थर्टी फर्स्ट मार्च 2020, वो मुझे लगता है फोर्टी थाउ-, फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड है। इंक्लूड मतलब उसमें घुसा हुआ है। Advance received for the year ending thirty first March nineteen amounting to rupees eighteen thousand. मुझे सोच के बताओ क्या है। तुमने रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर का थोड़ा सा एक वास्ता है तुमको, वो मुझे सोच के बताना। मतलब जो हमारा सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड है करंट ईयर में, उसमें एक अमाउंट गलती से जाकर बैठ गई है, और वो कौन सी अमाउंट है? सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस की, ऐसा उनका बोलना है। तो मुझे बताओ जल्दी से क्या है भाई। Opening subscription received in advance is eighteen thousand, very good. But बेटा जी क्या फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड हमें करंट ईयर में मिला है या एटीन थाउजेंड तो पिछले साल ही मिल गया था ना? Subscription received in advance opening balance बोल रहे हैं, मतलब ये पिछले साल का ही है ना। तो पिछले साल जो चीज मिल गई थी वो इस साल नहीं मिलने वाली है। तो वो जो फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड है झूठे है, झूठ बोल रहे हैं, फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड नहीं मिला होगा आपको। आप जरा सोच के बताइए कि आपको कितना मिला होगा, मतलब कितना ये रहेगा। करंट ईयर में जो सब्सक्रिप्शन रिसीव हुए हैं उसमें एडवांस मिले हैं नेक्स्ट ईयर का एटीन थाउजेंड। सताक्षी बिल्कुल गलत जवाब। यस, एटीन थाउजेंड जो नाइनटीन में मिला था वो एडवांस है कौन से ईयर का? ट्वेंटी ट्वेंटी का। सो, अगर मैं आपको इसमें सब्सक्रिप्शन अकाउंट बताऊं, सो बेटा जी पहले वाले की एंट्री क्या हुई थी हमारी? Cash oblique bank to subscription account, ये वाली एंट्री कर देंगे। सो फर्स्ट वाला आइटम आपका आ जाएगा cash oblique bank to subscription, subscription account के क्रेडिट साइड में। अब जरा पूरी क्लास का ध्यान देखो, पूरी क्ल-, पूरी क्लास का ध्यान देखो, इधर इधर देखो, इधर देखो।
आगे, this subscription include 20,000 received for the year ended 31st March 19, मतलब ये 20,000 जो है ये ओपनिंग रिसीवेबल होगा। सो ये 20,000 ओपनिंग रिसीवेबल हुआ, आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन है, सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल 20,000। आशा करता हूं कि आपको ये समझ में आए। फिर आगे, on 31st March 2020 the subscription due but not received is rupees 15,000, ये क्लोजिंग रिसीवेबल होगा, यस और नो? ये क्लोजिंग रिसीवेबल होगा 15,000। Advance subscription received for the year ending 31st March 2020 but pertaining to the year 2021 is 26,000, मतलब ये करंट ईयर में मिला है क्या? 31st मार्च 2020 ये कितना मिल गया आपको? ये 26,000 मिल गया रिसीव्ड इन एडवांस। सो बेटा जी ओपनिंग होगा कि क्लोजिंग बैलेंस? क्लोजिंग बैलेंस होगा। सो ये बेटा जी closing balance subscription received in advance हम क्लोजिंग क्रेडिट साइड में लिखते हैं, राइट। Then my dear friend आगे बोला है the subscription received for the year 31st March 2020 include the advance received for the year ending 31st March 19 amounted to rupees 18,000। बेटा जिस तरीके से आंसर लिखा गया है उसके बेसिस पर तो यही लगता है कि यहां पर कोई एक प्रिंटिंग मिस्टेक हुई है और मैं आपको इसको सुधारने के लिए बोलूंगा। इस लाइन को इस, इस लाइन को काट दो, मैं आपको बता रहा हूं। The advance received for the year ending 31st March 19 amounted to rupees 18,000, ये इतना ही आएगा। The advance received for the year ending 31st March 19 amounted to rupees 18,000. So that will become my opening subscription received in advance. That will become my opening subscription received in advance. Agreed, 18,000. और उसके बाद में आएगा 4,37,000 ये बैलेंस। अगर हम इसको सही सही से सॉल्व करें सो हमारा आंसर कैसे आना चाहिए था मैं बताता हूं। सही सही से सॉल्व करते जैसा क्वेश्चन लिखा है विदाउट कटिंग एनी लाइन, सो इधर 18,000 आता और इधर आता 4,50,000 माइनस 18,000, ये बैलेंस आना चाहिए था 4,32,000 और फिर इधर आना चाहिए था 15,000, इधर आना चाहिए था 20,000, इधर 26,000। मतलब मैंने सब कुछ सेम किया है, सिर्फ एक फिगर को चेंज किया। क्यों चेंज किया है? क्योंकि अगर मैं लाइन एज इट इज पढ़ूं कि subscription received in advance is included in the current year subscription कितना 4,32,000, बट 18,000 करंट ईयर में मिला ही नहीं था, पिछले साल ही मिला था। गलती से इन्होंने अगर इंक्लूड कर लिया होगा तो 432 इधर आता और आईएनडी में फिगर इस तरीके से आता 18,000 प्लस 432 plus 15,000 minus 20,000 minus 26,000. So your answer will be 4,19,000. This should be the correct answer as per the problem. But module ने जैसा सॉल्व किया तो मुझे लगता है यहां पर प्रिंटिंग मिस्टेक है और the subscription received for the year 31st March 2020 include, ये लाइन काट देनी चाहिए और सिर्फ इतना आएगा एडवांस सब्सक्रिप्शन, सब्सक्रिप्शन एडवांस, या advance subscription Received for the year ended 31 March 19 amounted to 18,000। अगर ऐसा होता है तो फिर हमें कोई एतराज नहीं है। आशा करता हूं कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आया। Please let me know if you have all understood and in case you have got any query let me know so that I can solve it out again. तो इलस्ट्रेशन नंबर 6 को एक बार सॉल्व कर लेंगे हम। कैसे लिखेंगे, जल्दी से मेरे साथ लिखिए। सब्सक्रिप्शन अकाउंट। एक बार पहले मुझे बता दो कोई क्वेरी है क्या? क्वेरी नहीं है तो फिर हम लिखना शुरू करते हैं। तो here I go and I write down subscription account, और सब्सक्रिप्शन अकाउंट में मैं लिखूंगा to subscription receivable by subscription receivable by subscription received in advance to subscription received in advance by cash oblique bank account to IND account. यह आया 4,50,000 क्योंकि मैंने एक लाइन काट दी। एग्रीड। अब सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल आपका कितना है, तो इसमें ओपनिंग बैलेंस बताया सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल 20,000 पिछले साल का करंट ईयर में मिला है, तो क्यों मिला है? क्योंकि ये सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल था पिछले साल। एग्रीड। और फिर उसके बाद में इस साल कितना नहीं मिला है, तो ये मैं बताऊंगा 15,000 नहीं मिला, ये क्लोजिंग बैलेंस है। और फिर अगर हम बात करेंगे subscription received in advance closing balance है 26 और ओपनिंग बैलेंस दे रखा था 18,000। ध्यान रहे इसके अंदर मैंने एक लाइन को काट दिया, तो इसके बाद में जो बैलेंसिंग फिगर आएगा वो आईएनडी का इतना आएगा। तो कैन आई नॉट से 18,000 प्लस 4,50,000 प्लस 15,000 माइनस 20,000 माइनस 26,000 इज इक्वल टू कितना आ जाएगा 4,37,000। आशा करता हूं कि आपको ये चीज समझ में आई है। जल्दी से मुझे बताइए कोई क्वेरी होगी तो, so then we'll go ahead. Alright, alright. तो इस केस में, इस केस में हमने क्वेश्चन को चेंज कर दिया बेटा जी, और मैंने बिल्कुल सही से समझाया। The subscription received for the year 31 March 20 include, ये वाली लाइन काट दी, और advance subscription received for the year ending 31 March 19 अगर कोई बोलते अमाउंटिंग टू 18,000, तब हमने इस तरीके से सॉल्व कर दिया। ठीक है। हम्म, ये जब हो जाए तो मुझे बताना, तो we can go ahead further. और अब आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है, मैं चाहूंगा कि आप इलस्ट्रेशन नंबर 7 को भी एक बार देखें। From the following calculate the amount of subscription outstanding for the year ended 31st March 20. The club had 350 members, each paying annual subscription of 1050. The R and P account for the year showed a four lakh ten thousand received as subscription. The following additional information is provided. Subscription outstanding on 31st March 19 is 45,000. Subscription received in advance is 62,000 and subscription received in advance is 30,000. So if I create a subscription account, how will it, how it will appear? तो जरा ध्यान से देखो मैं क्या करूंगा। तो पहले मैं ये बोलूंगा, a club had 350 members, each paying annual subscription of 1050. So can I not say 350 into 1050? It will turn out to three lakh sixty-seven thousand five hundred. So can I not say कि 2I and E 367,500 मैंने लिख दिया, 2 I and E 367,500. The receipt and payment account for the year showed a sum of rupees four lakh ten thousand. So can I not say by cash oblique bank account four lakh ten thousand? सही है। The following additional information is provided. Subscription outstanding on 31st March 19. बेटा जी मुझे एक बात बताओ, हम कौन से ईयर में 31st मार्च 2020, और इन्होंने ये बोला सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग, मतलब ये ओपनिंग है कि क्लोजिंग है? जाहिर सी बात है ओपनिंग है। So can I not say to subscription receivable, it will become 45,000, और by subscription receivable I will write down subscription receivable. अच्छा ये तो हमें निकालना है क्योंकि यही बोला ना सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग निकालना है। फिर सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस दिया है, ये क्लोजिंग बैलेंस है, तो सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस इधर आएगा, सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस इधर आएगा, कितना आएगा बेटा जी? 30,000। और बाय सब्सक्रिप्शन 30 नहीं भाई 62 है ना, 62,000, और by subscription received in advance ये कितना आ जाएगा 30,000। तो बेटा जी एक बार कैलकुलेट करके देखिए, 30,000 plus four lakh ten thousand minus forty five thousand minus three sixty seven five hundred and minus sixty two thousand. तो बेटा जी आपका सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल आ जाएगा 34,500। Please check the answer if it is tallying 34,500 के साथ। Yes, 34,500 and this answer is right, agreed. तो बेटा जी ये सब्सक्रिप्शन अकाउंट है, प्लीज आप सभी लोगों से निवेदन है कि इसको कंप्लीट कर लीजिए। सब्सक्रिप्शन अकाउंट प्लीज कंप्लीट कर लीजिए इसको, सब्सक्रिप्शन अकाउंट को। सर एग्जाम में मॉड्यूल जैसे ही करे या आपका वाला? बेटा जी मेरा और मॉड्यूल का सेम टू सेम है, तो प्लीज वाइंड इट अप जल्दी से, बी क्विक।
ऑलराइट राजा बेटा जी, तो सभी बच्चों का हो गया ऐसा वो बता रहे। तो एक काम करते हैं और एक हाथ सब्सक्रिप्शन की प्रॉब्लम ले ही लेते हैं बेटा जी। हम्म। एक्सक्यूज मी बेटा, इस NPO में एक चीज का और ध्यान रहे कि you should be very very perfect when it comes out to what, uh, the basics. इसके बेसिक्स नहीं पक्के रहे ना तो आपको ये टॉपिक बिल्कुल भी मदद नहीं कर पाएगा। इसके बेसिक्स एकदम पक्के चाहिए। Alright, so come down to the question number 8. Come down to the question number 8 of your text book. आपकी टेक्स्ट बुक का क्वेश्चन नंबर 8 पर आ जाइए, ये वाला। During the year ended 31st March 2016, Sachin Cricket Club received subscription as follows. तो बेटा जी आपका टोटल सब्सक्रिप्शन कितना मिला? 6,45,000। बीच वाले डेटा को इग्नोर करने का, आई रिपीट, बीच वाले डेटा को इग्नोर करने का, you should not be worried about what this data की इसका 12,000, 615, 18,000 कुछ नहीं। तो 2016 में मिला तो ये करंट ईयर है। अब आप जरा ध्यान से देखो कि 12,000 पिछले साल के लिए हमें इस बार मिला है। तो can I not say this is opening receivable? कम से कम इतना तो रहेगा, इससे ज्यादा भी हो सकता है, कब मैं आपको बताता हूं। और for the year ending 31 March 2019, तो can I not say received in advance closing? Current year में हमें अगले साल के लिए पैसा मिला है तो रिसीव्ड इन एडवांस से क्लोजिंग होगा। Uh, there are 500 members with annual subscription of 1500 per month per member. So beta ji, can I not say 500 into 1500 members, it will be equal to 7,50,000. ये मेरा IND में जाएगा क्योंकि ये मेरी इनकम है।
कितना होना चाहिए कोई लेना देना, बट सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड में से मुझे मिला कितना है करंट ईयर में, ये देखो करंट ईयर का कितना है, सिक्स लाख फिफ्टीन थाउजेंड ही मिला है ना। For the March ending 2016 I have received only six lakh fifteen thousand. So बेटा जी कैलकुलेटर पर लीजिए, seven lakh fifty thousand minus six lakh fifteen thousand, how much is my closing receivable? One lakh thirty five thousand. This is my closing receivable. देखो 750 मिलना चाहिए था as per the income, but हमें मिला कितना है सिक्स लाख फिफ्टीन थाउजेंड। सो बचाओ 135 रिसीवेबल होगा ना। अब ये क्या बोला है, on thirty first March 16 a sum of 15,000 was still in arrears for subscription for the year ended thirty first March 15। अब देखो क्या हुआ, हम करंट ईयर में है 2016, बेटा सुनना ही पड़ेगा, ध्यान से सुनो। हम करंट ईयर में 2016 में ये बोल रहे हैं कि 2016 में से 15,000 का पैसा अभी भी मिलना बाकी है। ऐसा हो सकता है ना कि मुझे ओपनिंग फीस रिसीवेबल थी 50,000, बट मुझे मिली सिर्फ 40,000, तो मेरी क्लोजिंग कितनी रहेगी 10,000। तो मैं ऐसा बोलूंगा ना, for last year I am yet to receive 10,000 of my fees receivable, बोल सकता हूं मैं। अगर किसी डेटर है, डेटर से पैसा आना है 25,000 रुपए, उसने 20,000 दिए, तो हम क्या बोलेंगे, पिछले साल के डेटर का अभी भी 5,000 आना बाकी है। सो बेटा जी अगर आप देखोगे, सो ये ओपनिंग रिसीवेबल जो आपने 12,000 बोला है, 12,000 नहीं है। मैंने बोला था ना आपको इस समय भी शब्द कि इससे ज्यादा भी हो सकता है। कब, ये देखो ये वो घड़ी आ गई है, 15,000 आर स्टिल इन अरियर्स, मतलब 12,000 मिल गए और, और 15,000 अरियर्स में भी है। सो बेटा ओपनिंग वाज 27,000। कैसे 27,000 निकाला, 15,000 प्लस 12,000, ओपनिंग जो आपका आउटस्टैंडिंग था वो 27,000 था। ओपनिंग रिसीवेबल था जो आपका कितना था 27,000 था, उसमें से 12,000 आ गया और 15,000 रुपए अभी भी और आना बाकी है। तो क्लोजिंग रिसीवेबल में राजा बेटा जी आपका और 15,000 जुड़ जाएगा, 135 करंट ईयर का और 15,000 लास्ट ईयर का, 1,35,000 करंट ईयर का और 15,000 लास्ट ईयर का, ये रिसीवेबल बाकी है। Ascertain the amount of subscription that will appear in the credit side of IND account for the year ended 31st March. Also show the item would appear in the balance sheet as on 31st March 15 and balance sheet as on 31st March 17. Not a big deal, मैं सब चीजें करवाता हूं आपसे, बट पहले के लेवल पर हम क्या करेंगे बेटा जी, हम बनाएंगे सब्सक्रिप्शन अकाउंट। ठीक है, तो जल्दबाजी ना करिएगा, जरा एक बार देखना सब्सक्रिप्शन अकाउंट, जल्दबाजी कोई लिख नहीं रहा है, सब लोग देख रहे हैं पहले। तो मैं इधर लिखूंगा by R and P, by R and P account. मैंने एकदम बिंदास होकर लिखना है, बिल्कुल बिना किसी से डरे। मैंने लिख देना सिक्स लाख फोर्टी फाइव थाउजेंड, मुझे इतना ही पैसा मिला है।
टू आईएनडी का भी फिगर मुझे पता है, क्योंकि मुझे यह पता है कि मेरे टोटल मेंबर्स कितने हैं। सो मेरे मेंबर्स है 500 इंटू 1500, तो 500 into 1500 if I do it, it is seven lakh fifty thousand will go to my IND. Similarly, I will say that you will be having subscription received in advance closing to subscription received in, अरे यार ऐसा कौन करता है, subscription received in advance closing, subscription received in advance closing. So can I not say subscription received in advance will be hmm, 18,000? Current year में हमको 18,000 मिला था, ओके। और मैं ये बोल सकता हूं टू सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल ओपनिंग, ये मेरा बनेगा 12,000 तो मुझे मिला है और 15,000 अभी तक और मिलना बाकी है। तो क्या आपको नहीं लगता कि मेरा टोटल रहा होगा 27,000 और उसमें से बाय सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल मेरा अभी तक पेंडिंग है। सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल प्लीज समझो, मेरा सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल अभी तक पेंडिंग है कितना राजा बेटा जी, तो आई विल से 15,000 अभी तक मिलना बाकी है और मुझे सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड मेरा इनकम एंड एक्सपेंडिचर में जाना चाहिए करंट ईयर का, उसमें से सिर्फ सिक्स लाख फिफ्टीन थाउजेंड मिला। सो मैं बोलूंगा सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड ये मेरा करंट ईयर का इनकम है, माइनस करंट ईयर का मुझे सिर्फ सिक्स लाख फिफ्टीन थाउजेंड मिला, सो वन लाख थर्टी फाइव थाउजेंड मेरा अभी भी सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल है। सो ये बन जाएगा 1,50,000। एग्रीड। सो राजा बेटा जी अगर मैं इसको टैली करने की कोशिश करूं तो कितना आ जाएगा, 27,000 प्लस सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड प्लस 18,000 माइनस सिक्स लाख फोर्टी फाइव थाउजेंड माइनस वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, और ये टैली हो गया, मतलब इसमें कोई भी सब्सक्रिप्शन ओपनिंग नहीं था, रिसीव्ड इन एडवांस ओपनिंग नहीं था, सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस ओपनिंग नहीं था, राइट। और ऐसा जरूरी नहीं कि हर एक आइटम होएगा ही। अभी 27,000 कहां जाएगा, ये जाएगा opening balance sheet asset side, ठीक है। ये कहां जाएगा, ये जाएगा closing balance sheet asset side. इसमें ये जो 15,000 कहां से आ रहा है, तो ओपनिंग रिसीवेबल जो था वो 15,000 आ रहा है। तो ये वाला पार्ट आपको समझ में आएगा, ऐसी अपेक्षा है। फिर बेटा जी टू आईएनडी अकाउंट मैंने लिखा सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड, ये कैसे निकाला, जितने मेंबर्स थे मल्टीप्लाई किया उसको नंबर ऑफ, अ, लोगों से। सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस हमें पता चल रहा है कि जो करंट ईयर में सब्सक्रिप्शन मिला है उसके लिए अगले साल का भी मिला है, और वो कितना 18,000, और आर एंड पी अकाउंट में जाएगा six lakh forty five thousand. Please let me know if you people have understood, agreed. और एक बार हम देख लेते हैं कि क्या ये हमको समझ में, अच्छा एक सेकंड है, इसका आंसर और एक तरीके से भी तो देखना था हमें। क्या ये क्या है बेटा जी कि ये कौन सी कौन सी जगह पे जाएगा, subscription received in advance will go into the closing balance sheet liability side, closing balance sheet liability side. तो एक बार चेक कर लेते हैं इसको। ये आंसर आपके मॉड्यूल में भी था क्वेश्चन नंबर 2, तो ये मैं लेके गया आपको क्वेश्चन नंबर 2 में, 2 में, 2 में, 2 में, 2 में।
अरे बाबूजी रुक जाइए, क्वेश्चन नंबर 2 ये रहा, ये देख लीजिए 1,50,000 सब्सक्रिप्शन आ गया और ये इसके अंदर सब्सक्रिप्शन रिसीवेबल 27,000 आ गया जैसे मैंने आपको बताया, और इनकम एंड एक्सपेंडिचर में 7,50,000। तुम सोच रहे होंगे सर ऐसा क्यों दिखा, क्योंकि इन्होंने क्वेश्चन जो पूछा है वो यही पूछा है, आईएनडी में कितना जाएगा, ओपनिंग बैलेंस शीट में कितना जाएगा और क्लोजिंग बैलेंस शीट में कितना जाएगा, वो सारी चीजें मैंने आपको बताई। बट वो कैलकुलेट कैसे करते हैं तो वो अकाउंट से करते हैं और वो अकाउंट मैंने इधर बना के दिया। सो आप ये अकाउंट बना लीजिए और फिर उसके बाद में हम इसका प्रेजेंटेशन भी लिख लेंगे। तो जल्दी से फुर्ती करिए, ये अकाउंट बना लीजिए और मुझे बता दीजिए कोई दिक्कत है क्या इसमें। ये जो है ना ये एरो है, ये जाएगा ओपनिंग बैलेंस शीट में। इधर कोई क्वेरी है तो मुझे बता दीजिए जल्दी से, अदरवाइज इसको लिख लीजिए पहले। ये हो गया क्या बेटा लिखकर?
Have you all done this? अब इसके बाद में इसका एग्जैक्ट आंसर हमें एग्जाम में कैसे लिखना है। सो बेटा जी क्वेश्चन पेपर को एक बार देखेंगे तो क्वेश्चन क्या बोलता है हमें। क्वेश्चन ये बोल रहा है कि ascertain the amount of subscription that will appear on the credit side of IND account. ये हमने किया, आईएनडी में कितना जाएगा for the year ended 31st. Also show how the items would appear in the balance sheet. तो क्वेश्चन को पढ़ना बहुत जरूरी है। अगर आप इधर सब्सक्रिप्शन अकाउंट बना के आ गए तो आपको मार्क्स नहीं मिलेंगे, क्योंकि आइटम कैसे दिखेंगे आपके ओपनिंग बैलेंस शीट में, क्लोजिंग बैलेंस शीट में और आपके आईएनडी में, ये दिखाना भी जरूरी है। तो बेटा जी अब आप क्या करेंगे, आप इस तरीके से प्रेजेंटेशन देंगे, income and expenditure account, income and expenditure account आप देंगे इस तरीके से प्रेजेंटेशन, और इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट पर फिर आप लिखकर बताएंगे कि उनको कितना दिखना चाहिए। चलो जल्दी से बताओ कितना अमाउंट आना चाहिए, दिखाइए उधर। So income and expenditure account for the year ended 31 March 2020 और ये एक्सट्रैक्ट है। सो आप सब्सक्रिप्शन लिखोगे 7,50,000। अगर एग्जामिनर ने बोला है तो ये बनाना ही पड़ेगा, कंपलसरी है ये। If the examiner is asking you to make it then you have to make it, और अगर आपने ये नहीं बनाया तो फिर प्रॉब्लम होगा। एक्सट्रैक्ट बनाना पड़ेगा, इसलिए एक्सट्रैक्ट बोला जाता है because it is not having all the data, so we can not call it as a balance sheet, so we call it as what, extract. उसका एक छोटा सा पार्ट है जो हम आपको दिखा रहे हैं, ऐसा उसका मीनिंग हुआ। हो गया क्या बेटा आपका सबका लिखकर, जल्दी से मुझे बताइए।
जो अनअर्न्ड सब्सक्रिप्शन लिखा है उसका मतलब है सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस। ये अंग्रेज लोग हैं, अंग्रेजी झाड़ते हैं। जल्दी जल्दी कंप्लीट करो। मोहित शर्मा जी बहुत बढ़िया। ऑलराइट ऑलराइट ऑलराइट। तो ये समझ में आ गया क्या मुझे बताओ रसगुल्ले पहले, ये बात समझ में आ गई क्या? यस। अब देखो बेटा, एक्चुअली, अ, अभी मैंने राज सर से भी बात की दोबारा। एक्चुअली अब मुझे लगता है कि जल्दबाजी कर कर मतलब नहीं होगा, इसको प्रैक्टिस लगेगी। और अब इसमें सॉरी बोलने की क्या बात है रिकी, इसमें समझा नहीं या मैं फास्ट लिखा रहा हूं, प्रॉब्लम क्या है? क्योंकि मुझे आप दिख नहीं रहे हो इसलिए मैं इश्यू में जा रहा हूं यार। I am not able to see you people and that is the reason I am into, uh, issue. तो मुझे बताओ रिकी, प्रॉब्लम क्या है कि मतलब तुमको लिखने को समय नहीं मिल रहा है या क्या है? तो now what I am going to do today is I am going to give you some questions as an homework and how to deal with them I tell you. हमें आज हमारी टेक्स्ट बुक को हाथ ही नहीं लगाना है, हमें जो आज काम करना है वो सिर्फ और सिर्फ फोकस करना है कि किस तरीके से सब्सक्रिप्शन अकाउंट को हम बनाते हैं और कैसे उसको परफेक्ट बनाते हैं। Alright, so let's go on and understand few more questions on the subscription account. और फिर आज जो मैं होमवर्क दूंगा वो बहुत भारी होमवर्क रहेगा, जो बच्चा करके आएगा वो जीतेगा, जो नहीं करेगा उसको तकलीफ है। सो बेटा जी एक काम करते हैं, इधर आ जाओ। ऑलराइट, ये प्रैक्टिकल क्वेश्चन नंबर 1 है। मैं आपको एक क्वेश्चन समझाऊंगा, एक दो क्वेश्चन समझाऊंगा, उसके बाद में आप ये कर सकते हो। बेटा प्रैक्टिकल क्वेश्चन नंबर 1 में आपको ढूंढना है सब्सक्रिप्शन कहाँ है। तो रिसीट साइड में सब्सक्रिप्शन दिख रहा है, पेमेंट साइड में सब्सक्रिप्शन नहीं रहता है, रिसीट साइड में रहता है सब्सक्रिप्शन, ठीक है। तो आपको सब्सक्रिप्शन दिखा।
हाँ ये थोड़ा सा टफ है, बट इसके लिए मैं क्या करूंगा, मैं, मैं क्या बोल रहा हूं इस केस में, मैं क्या कर रहा हूं कि मैं आपको परफेक्ट बना रहा हूं सब्सक्रिप्शन में। जो सिखाने वाला पार्ट है वो सब्सक्रिप्शन का पार्ट मैंने बता दिया, राइट। अब इसको एग्जीक्यूट कैसे करते हैं इसमें दिक्कत है, इसलिए हम आज क्या कर रहे हैं, हम हमारी टेक्स्ट बुक को हाथ ही नहीं लगा रहे। तो हम अभी आज क्या करेंगे, सिर्फ सब्सक्रिप्शन पर फोकस करेंगे। ये सब्सक्रिप्शन है two lakh two thousand seven fifty, ठीक है। और उसके नीचे जब आप जाओगे तो आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन आपको दिखेगा 12,000। ये कौन से ईयर का है, 1/4/19 का। और आर एंड पी कौन से साल का दिया है, 31 मार्च 20 का, मतलब ये करंट ईयर है। और ये जाएगा और ये बन जाएगा प्रीवियस ईयर। तो आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन मतलब ओपनिंग रिसीवेबल बना गया ये। और नीचे जब जाएंगे हम तो सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस ये दे रखा है वापस 15,000। Can I not say this is opening received in advance, बराबर है। Subscription received in advance 31 March 20, can I not say it is closing received in advance? और outstanding subscription, can I not say this is closing receivable? Now I want you all to sort it out right now in front of me and then I take you ahead. इसको पहले एक बार सॉल्व करने की कोशिश करो। तो ये देखो ऐसा बनेगा सब्सक्रिप्शन अकाउंट। अब फास्ट बोलने का बेटा प्लीज मत करना कोशिश, क्योंकि बेटा जी मैं पढ़ा चुका हूं। Two lakh two thousand seven fifty ये सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड है, उसके entry cash oblique bank to subscription account two lakh two thousand seven fifty, बराबर है। फिर दूसरा जब हम आगे बढ़ते हैं, outstanding subscription opening receivable 12,000, so can I not say it is 12,000? Subscription received in advance ये ओपनिंग है, ये जाएगा 15,000 यहां पर क्रेडिट साइड में, सही है। So you have got opening subscription receivable 12,000, received in advance 15,000, received two lakh two thousand seven fifty, और फिर उसके बाद में सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस 18,000, ये मैंने लिख दिया 18,000 रिसीव्ड इन एडवांस, और रिसीवेबल कितना है 7,000, so I will write down 7,000। अब बेटा जी मुझे जल्दी से आंसर निकाल कर बताओ कितना आएगा। 15 plus two lakh two thousand seven fifty plus 7,000 minus 12,000 minus 18,000, so आपका आंसर आ जाएगा 194,750। ये आपका कहां जाएगा, आईएनडी अकाउंट में जाएगा। <coughs> रफ में सॉल्व किया बेटा मैंने, यस और नो? तो I hope you people have understood so far, please check it up. ये मैं आपको बता दूं, इधर इधर किधर किधर 194,750 है क्या नहीं है, समझ में आया कि नहीं है मुझे बताओ। 194,750 वाले बात समझ में आई कि नहीं है, समझ में आ गया? सो आज हम हमारी बुक को हाथ नहीं लगाएंगे, आज हम सिर्फ मॉड्यूल को चेक करेंगे। सो अब बेटा जी एक और क्वेश्चन देख लेते हैं और फिर उसके बाद में मैं आज आपको बताऊंगा कि आपको ये सब चीजें फिर घर पर करनी है, और मैं कुछ क्वेश्चन के नंबर्स भी दूंगा आपको, वो क्वेश्चन सारे करने होंगे। ये देखो इलस्ट्रेशन नंबर 11 है ना, ये आईएनडी अकाउंट है, इसके अंदर हमें मिला सब्सक्रिप्शन, इसको हमने पकड़ के रखा। ये बैलेंस शीट है थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी की और आईएनडी अकाउंट है नाइनटीन ट्वेंटी का और ये थर्टी फर्स्ट मार्च, मतलब करंट ईयर की बैलेंस शीट है, राइट। जिस साल का आईएनडी है उसी साल की बैलेंस शीट है और हमें बताया जा रहा है कि सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस हंड्रेड है, ये क्लोजिंग है क्योंकि क्लोजिंग बैलेंस शीट है ना, हंड्रेड है। और सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग सेवन हंड्रेड, राइट, ये नाइनटीन ट्वेंटी का। हम थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी में ये क्लोजिंग बैलेंस कितना है बेटा जी, इट इज सेवन हंड्रेड। सो ये भी कौन सा है, क्लोजिंग है, क्योंकि क्लोजिंग बैलेंस शीट में अपीयर हो रहा है तो जाहिर सी बात है क्लोजिंग ही होगा ना। और सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग इन एटीन नाइनटीन वाज एट हंड्रेड एंड नाइनटीन ट्वेंटी वाज सेवन हंड्रेड। सेवन हंड्रेड तो दे रखा है बेटा, आप दोबारा मत लिख देनी हो, है ना। एंड सब्सक्रिप्शन रिसीव्ड इन एडवांस एटीन नाइनटीन का टू हंड्रेड है और नाइनटीन ट्वेंटी, सॉरी एटीन नाइनटी का टू हंड्रेड है और नाइनटीन ट्वेंटी का है हंड्रेड, मतलब कुल मिलाकर क्लोजिंग रिसीव्ड इन एडवांस हंड्रेड है। अब मैं इधर अगर सब्सक्रिप्शन अकाउंट बनाऊं तो कुछ इस तरीके से बनेगा क्या, subscription receivable eight hundred, subscription closing receivable सेवन हंड्रेड, subscription received in advance टू हंड्रेड, subscription received in advance हंड्रेड। और फिर आपको ये दे रखा है कि आईएनडी में कितना गया सेवनटीन थ्री फिफ्टी। So can I not write down सेवनटीन थ्री फिफ्टी आईएनडी में। अभी आपको फास्ट लग रहा होगा बट बेटा जी यही स्पीड से आपको एग्जाम में करना पड़ेगा। ये सब्सक्रिप्शन ओपनिंग रिसीवेबल है, ये ओपनिंग रिसीव्ड इन एडवांस है, ये क्लोजिंग रिसीवेबल है, क्लोजिंग रिसीव्ड इन एडवांस है और ये आईएनडी का फिगर दिया हुआ है। तो अगर आप देखेंगे तो एट हंड्रेड प्लस सेवनटीन थ्री फिफ्टी प्लस हंड्रेड माइनस टू हंड्रेड माइनस सेवन हंड्रेड, your answer should be R and P या कैश ऑब्लिक बैंक में जाएगा सेवनटीन थ्री फिफ्टी। मुझे देख के बताओ क्या आपको ये क्लिक हुआ कि नहीं हुआ। सेवनटीन थ्री फिफ्टी आएगा। क्या ये बात समझ में आई क्या आपको? सेवनटीन थ्री ट्वेंटी आ रहा है, चुप रहे झूठे, कुछ कैलकुलेशन में मिस्टेक की होगी। एक बार आंसर देख लो इधर। आपका रिसीट एंड पेमेंट अकाउंट में सब्सक्रिप्शन अकाउंट रिसीट साइड में सेवनटीन थ्री ट्वेंटी कैसे आ रहा है बे? तू ही सही निकला, मैं गलत निकला। मैंने कौन सा फिगर गलत लिख दिया? मैंने कौन सा फिगर गलत लिख दिया? अच्छा सेवनटीन थ्री ट्वेंटी है क्या? ओ, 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 ओ। ठीक है, ये सेवनटीन थ्री ट्वेंटी है, ये सेवनटीन थ्री ट्वेंटी होगा तो ये भी सेवनटीन थ्री ट्वेंटी ही होगा। तो देख लो ये आर एंड पी में आपका सेवनटीन थ्री ट्वेंटी मैच हो रहा है क्या? चेक करो रे, समझ में आ गया क्या? तो today I have got no point in hurrying up the things, क्योंकि जब तक आप इसको प्रैक्टिस नहीं करोगे, और पेनड्राइव स्टूडेंट्स आपको ही बता रहा हूं, आप जब तक इसकी प्रैक्टिस नहीं करोगे तो फिर आगे तकलीफ होना तय है। तो इसलिए बेटा जी इसकी प्रैक्टिस करना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो मैं आज आपको कुछ क्वेश्चन होमवर्क दे रहा हूं, उसके अंदर आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ सब्सक्रिप्शन अकाउंट बनाना, बात खत्म। तो कौन से कौन से क्वेश्चन है मैं आपको बता रहा हूं। तो क्वेश्चन नंबर फोर आप लिखते जाइए, मॉड्यूल का इलस्ट्रेशन फोर।
मॉड्यूल का इलस्ट्रेशन नंबर 4, और मॉड्यूल का इलस्ट्रेशन 4 के बाद में मॉड्यूल का illustration number 20, sorry illustration number 2, illustration number 2, 4 हो गया, 2 हो गया, then I will give you few more, then illustration number 9, illustration number 9, then illustration number 8, illustration number 8, illustration 8 के बाद में हो गया 9 हो गया, 9 के बाद 10। मुझे लगता है इतना करते ही फिर आपका 100% आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि आपको जमता है कि नहीं जमता है। तो प्लीज बेटा जी इतने इलस्ट्रेशन आप करके आइएगा और फिर उसके बाद में हम काम करेंगे। समझ में आ गया क्या? तो राजा बेटा जी सभी बच्चों को होमवर्क समझ में आ गया है क्या? तो आज का क्वेश्चन मैंने जो होमवर्क दिए थे वो वापस सुनकर आप इन सभी क्वेश्चंस को करके आना, और यदि आप इसको करके आने में कामयाब रहे तब जाके हम बोल सकते हैं कि yes you people are able to do it now. Okay, तो अभी आपके सर को प्यार से बाय बाय बोलिए, बाय बाय बोलिए, God bless you all, take care. अरे इसको अंदर छोड़ो रे, बाय बाय बोलो, God bless you all, take care, खुदा हाफिज। सभी बच्चे होमवर्क करके आएँगे, इज दैट ओके?